नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Kark Rashi के जो पति होते हैं उनका जो संपूर्ण व्यक्तित्व होता है वो किस प्रकार का होता है, मतलब जीवन के प्रति उनकी दृष्टि किस प्रकार की होती है, उनका रहन-सहन किस प्रकार का होता है, उनकी सोच किस प्रकार की होती है और आपको उनके बारे में क्या बातें जो है वो जाननी ज़्यादा ज़रूरी है, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर हर राशि के मतलब मेष राशि से लेकर मीन राशि तक का जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों के जो पति है और पत्नी है होती है, उनका जो संपूर्ण व्यक्तित्व किस प्रकार का होता है, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि Kark Rashi के जो पति होते हैं उनका संपूर्ण व्यक्तित्व किस प्रकार का होता है। तो सबसे पहले ये बात जान लेना बहुत ज़्यादा आवश्यक है कि जो Kark Rashi के जो पति होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्किंग होते हैं, बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्किंग होते हैं। और इनमें एक जो खूबी जो कि बाकी किसी भी राशि में देखी नहीं जाती कि इनका जितना घर पर घर के जो लोग होते हैं या फिर घर की जो बातें होती हैं इनके बारे में इनको काफ़ी ज़्यादा सटीक जानकारी होती है। मतलब खाने के मामले में खाने किस तरह से बनाना है, कैसे बनाना है, किस प्रकार से बनाना है, इसके लिए क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, घर की जो बातें हैं इसके बारे में घर की जो गृहिणी होती है उससे ज़्यादा इनको मालूमात होती है। तो यही बात इनमें देखी जाती है जो कि काफ़ी अलग होती है। तो इनकी जो पत्नी होती है इनके, उनके मन में हमेशा यह भ्रम रहता है कि घर की गृहिणी कौन है, मतलब घर के मामलात में ज़्यादा किसको मालूम है। लेकिन ये बात भी काफ़ी अच्छी होती है और घर के जो भी काम होते हैं इसमें भी ये आपको हेल्प करते हैं। तो ये बात अन्य किसी राशि में इतनी मात्रा में देखी नहीं जाती जो कि इस राशि में देखी जाती है। और घर के जो लोग होते हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा इमोशनल अटैचमेंट इनको रहता है। अब कई दफ़ा ऐसे भी आप देख सकते हैं कि इनको खुद को भी पता नहीं होता कि इतनी अटैचमेंट क्यों है, लेकिन होती ज़रूर है। खुद के बारे में ज़्यादा नहीं सोचेंगे सोचेंगे लेकिन जो घर के जो लोग हैं, इनकी जो पत्नी है, इनके जो बच्चे हैं या फिर घर के जो अन्य लोग हैं, इनके बारे में इनकी जो सोच होती है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा सोचते हैं, बहुत ज़्यादा अटैचमेंट रहती है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, इनकी जो माँ होती है, इनके माँ के साथ जो अटैचमेंट होती है वो बहुत ही ज़्यादा और गहरी देखी जाती है। और ये जो बातें हैं वो शब्दों में बयां की नहीं जाती। मतलब नॉर्मली हम क्या देखते हैं कि जो पुरुष वर्ग होते हैं थोड़े से एरोगेंट होते हैं, खुद पे खुद के आधार पर चलने वाले होते हैं और नॉर्मली खुद के बारे में जल्दी से सोचते हैं। लेकिन ये बात इस Kark Rashi के जो पुरुष होते हैं उनमें बिल्कुल भी देखी नहीं जाती, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इनकी जो गृहिणी या फिर इनकी जो पत्नी होती है उनके लिए ये बात काफ़ी अच्छी देखी जाती है। अब यहाँ पर देखिए इनको भी जो शेयरिंग है वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। जैसे कि हमने मिथुन राशि के जो, जो पुरुष होते हैं उनके बारे में देखा या जो पति, पति होते हैं उनके बारे में देखा, लेकिन इनके बारे में ये जो बात होती है शेयरिंग की वो थोड़ी अलग होती है। मतलब ये रिलेशनशिप पर ज़्यादा बोलना पसंद करते हैं, मतलब आपकी अटैचमेंट, आपका प्रेम, आपके घर के लोग हैं उनके प्रति, मतलब बाहर की जो बातें हैं, मतलब करियर के मामले में हो या फिर किसी अन्य जो बातें हैं, फील्ड्स है उसके बारे में, क्षेत्र के बारे में नॉर्मली जो पुरुष जैसा विचार करते हैं उस प्रकार की जो विषय होते हैं इसमें ज़्यादा ये चर्चा नहीं करेंगे। लेकिन अटैचमेंट या फिर घर के जो लोग हैं उनके साथ उनके बारे में इनको बोलना ज़्यादा पसंद आता है या फिर उसमें वो ज़्यादा रुचि लेते हैं। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, थोड़े प्रैक्टिकल भी होते हैं, मतलब पैसे कहाँ पर खर्च करने हैं, कैसे खर्च करने हैं, किस प्रकार से खर्च करने हैं, किस तरह से इसको इन्वेस्टमेंट करनी है। नॉर्मली क्या होता है कि घर की जो गृहिणी होती है ये जो सभी बातें हैं उनके हाथ में होती है, लेकिन जो Kark Rashi के जो व्यक्ति होते हैं घर के सभी प्रकार के जो भी काम है वो मतलब घर के हो या फिर घर के बाहर के हो, वो अपने हाथ में लेते हैं। मतलब उन उसका जो नियंत्रण होता है वो उनके हाथ में होता है। मतलब इसका जो मतलब है ये ऐसा बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं कि जिसके कारण घर के जो लोग हैं उनको हमेशा इनके इनके पास आके जो भी बातें हैं वो कहनी होगी, बिल्कुल नहीं। लेकिन इनको अच्छी तरह से पता होता है कि पैसे का जो विनियोग है वो किस प्रकार से करना है। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, प्रैक्टिकल होने के वजह से फ्यूचर के बारे में ज़्यादा सोचते हैं और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी किस प्रकार से आ जाए इसके बारे में इनकी ज़्यादा सोच विचार कर, करते हैं। और नॉर्मली जो Kark Rashi के जो पति होते हैं वो हमेशा इन ये जो व्यक्ति होते हैं वो हमेशा ज़्यादा इनकम के बारे में देखेंगे या फिर मल्टी सोर्सेस ऑफ इनकम जिसे हम कहते हैं, मतलब एक ही इनकम पर ज़्यादा डिपेंड नहीं करेंगे, कहीं पर शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करेंगे या फिर अन्य कोई जो क्षेत्र है उसमें ज़्यादा देखेंगे, तो पैसे के जो इनकम है उसके ऊपर वे ज़्यादा देखेंगे। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, रहन सहन के मामले में भी अगर देखा जाए तो उसके मामले में बहुत ज़्यादा पर्टिकुलर ये जो व्यक्ति कभी दिखाई नहीं देंगे। बाकी के जो अन्य राशियाँ हैं, मतलब कई ऐसी राशियाँ हैं जो कि रहन सहन के मामले में पुरुष होते हो के भी रहन सहन के बारे में थोड़ा सा पर्टिकुलर होते हैं, लेकिन ये जो व्यक्ति मतलब Kark Rashi के जो पति होते हैं वो इतने ज़्यादा पर्टिकुलर नहीं होते। इनका जो मेन जो फोकस होता है वो उनका फैमिली होता है। फैमिली के कुछ भी, फैमिली के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार होते हैं। खास करके इनके जो बच्चे होते हैं इनके तरफ इनका जो अट्रैक्शन होता है वो बहुत ही ज़्यादा देखा जा सकता है। घर के अन्य जो लोग हैं उनके बारे में डिसिप्लिन के बारे में चर्चा करेंगे, लेकिन उनके उनकी जो मांगे हैं उसके बारे में भी थोड़ा सोचेंगे, मतलब जो भी बातें हैं वो दी जाए या नहीं। लेकिन बच्चों ने अगर कोई भी बात कह दी तो उसके लिए वो हमेशा तैयार रहते हैं। मतलब बच्चों के प्रति इनका जो अटैचमेंट होता है वो पिता होने के बावजूद करीबन माँ की तरह होता है। और बच्चे की जो भी आदतें होती है, किस तरह से बच्चों को रखना है, किस प्रकार से, उसके बारे में भी इनकी जो आ, सोच होती है वो काफ़ी सटीक देखी जाती है। क्योंकि कई दफ़ा ऐसे भी हो सकता है कि जो गृहिणी है वो कभी कभी संभ्रम में पड़ जाती है कि माँ कौन है, मैं हूँ या मेरे पति। तो ये बातें थोड़ी देखी जा सकती है, लेकिन इनका जो इमोशनल अटैचमेंट है वो काफ़ी अच्छे तरीके से देखा जा सकता है। और रिस्पॉन्सिबिलिटी के मामले में भी देखा जाए तो जैसे ही इनकी शादी मतलब इनके पत्नी से होती है या फिर उसकी जो पूरी मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हर प्रकार की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो लेने के लिए तैयार होते हैं। अब ये जो व्यक्ति है उनके दो थोड़े से वीक पॉइंट होते हैं। पहले तो मैंने जैसे कहा कि इनका अटैचमेंट काफ़ी अच्छा देखा जाता है और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात इनकी जो माँ होती है वो उनकी वीक पॉइंट होती है। तो इनकी जो पत्नी है उनको मैं यही हमेशा कहना चाहूँगा कि इनके माँ के प्रति कभी भी ऐसे कोई शब्द के भी कि या फिर ऐसा कोई वर्तन नहीं करना जिसके वजह से ये हर्ट हो जाए। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। अगर आप ये बात अच्छी तरह से ध्यान में रखते हो तो आपको इनके बारे में किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस कभी भी नहीं आएंगे। और जो थोड़ी बहुत मैं मैंने बात प्रैक्टिकल के बारे में कहा कि पैसे के मामले में ये थोड़ा सा सजग रहते हैं, उसके इसके ऊपर भी आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा, क्योंकि इनके इनके मन में यह बात हमेशा होती है कि अगर आपके पास पैसा है तो ही जो सर्वाइव है सर्वाइव है वो अच्छी तरीके से किया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपकी जो लाइफस्टाइल है उससे ज़्यादा आपके जो बच्चे हैं उनके भविष्य के बारे में देखना चाहिए, उनको ज़्यादा सेटल होना चाहिए। तो बच्चे इनकी ज़्यादा, जैसे कि नॉर्मली हम जो गृहिणी रहते हैं, जो स्त्री वर्ग होता है, उनके मन में ये बात ज़्यादा होती है कि बच्चों के प्रति इनका जो आकर्षण होता है या फिर बच्चों के बारे में इनकी सोच ज़्यादा होती है। लेकिन यहाँ पर यही सोच, मतलब इस प्रकार की जो सोच है वो Kark Rashi के जो पुरुष है उनमें देखी जाती है। कई दफ़ा इनकी जो पत्नी होते हैं उनमें यह भी बात आती है कि बाकी के जो पुरुष होते हैं उनमें जो मैचो मैन की जो इमेज होती है वो इनमें दिखाई नहीं देती, लेकिन इसके विपरीत इनकी जो बातें होती है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी इनके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्व, कर्म इनके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो Kark Rashi के जो व्यक्ति होते हैं करीबन इनकी मतलब पत्नी जो भी या फिर फीमेल्स या फिर स्त्री जिस प्रकार से अपेक्षा करती है पुरुषों के बारे में, ये जो बातें हैं वो उनमें देखी जाती है। अब यहाँ पर आ, करीबन तीन नक्षत्र आते हैं, हर राशि में तीन नक्षत्र आते हैं। तो इस राशि के जो नक्षत्र है पुनर्वसु, पुष्य और आश्लेषा। पुनर्वसु नक्षत्र का जो एक चरण है वो इस राशि में आता है जो कि वर्गोत्तम होता है। अगर पुनर्वसु नक्षत्र है फिर तो जो भी मैंने अभी गिन, गुण इनके जो गिनवाई, इनकी जो क्वालिटीज़ है वो गिनवाई, वो सभी क्वालिटीज़ या फिर उससे भी ज़्यादा क्वालिटीज़ आपको इनमें देखी जा सकती है। हालांकि इनमें जो कॉन्फिडेंस है वो थोड़ा कम देखा जाता है, देखा जा सकता है। थोड़ा सा आपको पुश करना होगा, थोड़ा सा जिसे हम निर्णय क्षमता जिसे हम कहते हैं वो थोड़ी सी इनमें कम देखी जा सकती है, लेकिन अटैचमेंट या फिर इमोशंस इनमें बहुत ही ज़्यादा देखे जा सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा। मतलब पुनर्वसु यदि नक्षत्र है तो फिर आपको ये मतलब इनकी जो पत्नी होती है इनके मन में हमेशा ये विचार आएगा कि पुरुष होकर भी ये इतने इमोशनल कैसे है। तो ये लेकिन होता ज़रूर है, लेकिन जो मेहनत करने की जो कैपेसिटी होती है, हार्ड वर्किंग नेचर इनमें बहुत अच्छा देखा जाता है। अगर पुष्य नक्षत्र है तो पुष्य नक्षत्र के जो पुरुष या फिर पति होते हैं वो रिस्पॉन्सिबिलिटी काफ़ी अच्छे तरह, काफ़ी ज़्यादा शांत होते हैं और इनके मतलब कंधे पर हमेशा किसी ना किसी प्रकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी आती ही है। अब ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी भी प्रकार के होते हैं, फैमिली के बारे में, बच्चों के बारे में, पत्नी के बारे में, या और हमेशा बहुत ज़्यादा मैच्योर्ड होते हैं। मतलब जीवन के प्रति इनकी जो दृष्टि होती है वो काफ़ी ज़्यादा मैच्योर देखी जा सकती है। चाहे कितना भी बड़ा संकट आए हो, ये काफ़ी ज़्यादा धीर गंभीर रहेंगे, काफ़ी शांत रहेंगे और किस प्रकार से उसे टैकल करना है इसके बारे में सोचेंगे। तो ये बात इनमें बहुत पॉजिटिव, बहुत ही अच्छी देखी जाती है और हमेशा इर्द गिर्द के जो लोग हैं, समाज के है, समाज जो है इसके बारे में सोचेंगे। मतलब अपना कोई भी काम करने के वजह से समाज में आ, कोई प्रॉब्लम आ, मतलब इनके मतलब इनके इमेज के प्रति कोई प्रॉब्लम ना आए, इसके प्रति ये जो व्यक्ति होते हैं ज़्यादा सजग रहते हैं। इनका जो पूरा जीवन होता है बहुत आइडियलिस्टिक होता है। मतलब किसी भी व्यक्ति का जीवन किस प्रकार का हो इसके बारे में हम कुछ डेफिनेशन करते हैं, तो उसी प्रकार का इनका जो पूरा जीवन है, इनका जो पूरा व्यक्तित्व है, इनका जो पूरा रहन सहन है, इनकी जो वाणी बोलना, जो भी बातें इनके व्यक्तित्व की, वो आइडियलिस्टिक ज़्यादा होती है। और कई दफ़ा क्या हो, क्या होता है कि वही जो आइडियलिज्म होता है वो पत्नी के लिए इतना अच्छा है, क्योंकि पत्नी हमेशा देखिए सोचती है कि थोड़ा सा आउट ऑफ the way जाके भी बातें की जाए या फिर थोड़ा सा, लेकिन ये बातें इनको नहीं जमती जो पुनर्वसु नक्षत्र, पुष्य नक्षत्र के जो व्यक्ति होते हैं, लेकिन आइडियलिस्टिक होते हैं। और इनकी जो पत्नी होती है, समाज के जो लोग होते हैं वो हमेशा इनको ये बात कहते हैं कि पुरुष या फिर पति हो तो आपके पति जैसा, तो ये बात है। या फिर इनकी जो सहेलियाँ होती हैं उनसे भी इनको ये कॉम्प्लीमेंट हमेशा मिलते हैं। तो पुष्य नक्षत्र के जो व्यक्ति चाहे कितने भी, मतलब नॉर्मली क्या होता है, पुष्य राशि के या फिर पुष्य नक्षत्र के जो व्यक्ति होते हैं उनका जो वो जीवन होता है थोड़ा सा कष्टप्रद होता है या फिर इनके ऊपर ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, आपको वहीं पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। लेकिन मोटे तौर पर देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा मैच्योर्ड या फिर धीरे गंभीर प्रकार के या ये लोग हो सकते हैं। अब इसके बाद हम आश्लेषा नक्षत्र के बारे में देखेंगे। देखिए आश्लेषा नक्षत्र के जो पुरुष होते हैं उनके बारे में देखा जाए तो वो अपने जो आ, मतलब अपनी जो फैमिली होती है उसके बारे में ज़्यादा पॉजिटिव होते हैं, ज़्यादा मतलब फैमिली के बारे में ज़्यादा सोचने वाले होते हैं। और कई दफ़ा क्या होता है कि सिर्फ और सिर्फ फैमिली के बारे में सोचने वाले होते हैं, मतलब बाकी जो लोग होते हैं उनके बारे में इनकी सोच थोड़ी कम होती है या फिर ज़्यादा नहीं सोचते, लेकिन फैमिली के बारे में अच्छे होते हैं, इनके पत्नी के बारे में या फिर बच्चे जो होते हैं उनके बारे में अच्छे देखे जाते हैं। तो ये बात थोड़ा सा सेल्फिशनेस है ना, वो थोड़ा सा इनमें देखा जा सकता है आश्लेषा नक्षत्र के बारे में। और कई दफ़ा ये जो नक्षत्र है वो भी थोड़ा शांत होता है, लेकिन इनमें एक बात बहुत अच्छी देखी जाती है जो कि बाकी किसी नक्षत्र में दे, नहीं देखी जाती। ये कितने भी शांत या फिर धीरे गंभीर आपको दिखाई दे, लेकिन जैसे ही सही समय आता है, जैसे ही अपॉर्चुनिटी इनके सामने आती है तो इसे जल्दी से ग्रैब कर लेते हैं। तब इनमें जो जोश खरोश है वो बहुत अच्छा देखा जाता है, तब इनमें जो एक्टिवनेस है वो काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। तो आश्लेषा नक्षत्र की ये जो बात है वो थोड़ी सी अलग है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। और ये बातें मतलब जब भी अच्छा समय आता है, जब भी जो बातें हैं वो काफ़ी ज़्यादा आ, मतलब अच्छी होती है, तब ये जो बातें हैं अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना कोई इनसे सीखे, तो ये बात जो है इनमें खासी देखी जा सकती है। तो कुल मिला के देखा जाए या फिर मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो ये जो संपूर्ण राशि है kark rashi के जो पति होते हैं इनमें ये जो बात होती है वो काफ़ी अच्छे तरीके से देखी जा सकती है। अब देखिए कि ऐसी कौन सी बात है जिसके वजह से आप में और kark rashi के जो व्यक्ति है उनमें छोटी मोटी प्रॉब्लम आ सकती है। सबसे पहले बात जो मैंने शुरुआत में कही, इनके जो वीक पॉइंट है, इनके जो घर के लोग हैं, खास करके इनके जो माता जी है, उनके बारे में आपको सोच विचार करके ही बातें करनी होगी। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात प्रैक्टिकल नेचर की जो मैंने बात की कि वे जो व्यक्ति होते हैं वो थोड़ा पैसे के मामले में सोच विचार करके खर्चा करना, तो इसके ऊपर भी आपको थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। इसके बावजूद अगर आप दोनों में कोई खटास या फिर प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आए तो सबसे पहले जल्दी से वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होंगे, क्योंकि ये जो व्यक्ति थोड़े से विचार करने वाले हो, थोड़े से मैच्योर्ड होते हैं, तो उनको धीरे धीरे इनके घर के जो लोग हैं इनको आपको प्रेस करना होगा। आपको ये जानना होगा कि ऐसी कौन सी बातें हैं जिसकी वजह से आप में और इनमें ये जो प्रॉब्लम है वह तैयार हुई है। अगर आप वो अच्छी तरह से जानते हो और उसके ऊपर का काम करते हो तो ये जो व्यक्ति है वो आपको माफ़ भी कर देंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा अटैच रहते हैं आपसे भी। तो यही बातें हैं मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो इसी प्रकार का जो व्यक्तित्व है वो kark rashi के जो पति होते हैं उनमें देखा जा सकता है। इसके बावजूद अगर कोई प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशन आ जाए आपके रिलेशनशिप में तो फिर आपकी जो कुंडली है वो देखनी ज़्यादा आवश्यक होती है, क्योंकि ये जो हमने बातें की वो सिर्फ और सिर्फ चंद्रमा के ऊपर आधारित है। हर एक कुंडली में चंद्रमा के व्यतिरिक्त बाकी के भी जो ग्रह होते हैं वह मतलब करीबन ग्यारह ग्रह होते हैं, वो कुंडली में कौन से राशि में है, कौन से नक्षत्र में है, कौन से योग में है, वो भी देखना थोड़ा महत्वपूर्ण होता है। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।